हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। pregnancy में अपना और आने वाले बेबी का खास ख्याल रख रहे होंगे। तो जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसके मन में यह हलचल जिज्ञासा बनी रहती है कि Baby boy होगा या गर्ल होगी, और यह उत्सुकता नौ महीने तक बनी रहती है। आज के इस वीडियो में दादी, नानी, दाई माँ जो होती हैं उनके बताए हुए लक्षण जो कि हंड्रेड परसेंट सही होते हैं, ऐसे ट्वेंटी फाइव लक्षण बताने वाली हूँ। दस नहीं, बारह नहीं, पूरे ट्वेंटी फाइव लक्षण बताऊंगी। और अगर इनमें से दस से पंद्रह लक्षण भी मिलते हैं तो यकीन मानिए आपके गर्भ में पल रहा शिशु लड़का ही होगा। क्योंकि पहले के ज़माने में दादी, नानी, बुजुर्ग महिला देखकर बता देती थी, यहाँ तक कि तब तो डॉक्टर भी कोई नहीं जानता मतलब जाता था और सब कुछ घर पर ही सारे इलाज हो जाते थे। और बुजुर्ग महिला को अनुभव ज़्यादा होता था क्योंकि पहले की दाई माँ ही घर पर डिलीवरी करती थी और उन्हें देखकर उनकी चाल, चेहरा, पेट सब कुछ देखकर यह बता दिया करती थी कि घर में पल रहा शिशु Baby boy है या फिर गर्ल है, क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है। आज की वही ट्वेंटी फाइव लक्षण बताने जा रही हूँ, जिनमें से अगर आठ से दस लक्षण की भी मैच करते हैं आपको तो यकीन मानिए लड़का ही होगा, क्योंकि इसमें से दस से पंद्रह लक्षण मेरे Baby boy के टाइम पर मुझे भी हुए थे। तो बात करते हैं उन लक्षणों के बारे में। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा ये चैनल और मैं ब-, दोनों बच्चों में भेदभाव नहीं रखती हूँ। दोनों बच्चे माँ के लिए और मेरे लिए समान हैं। स-, ये जो है सिर्फ उनकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए मैं ये लक्षणों को बताने वाली हूँ। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप सब तक सबसे पहले पहुँचे। तो बात करते हैं उन लक्षणों के बारे में। तो अगर आपके, अ, पैर ठंडे रहते हैं और वह, वह गीले गीले रहते हैं तो आपको जो है मतलब कि पैर आपके बहुत ज़्यादा पसीजते हैं, तो यह लक्षण Baby boy का माना जाता है। नेक्स्ट है गर्भवती महिला के अगर पेट के निचले हिस्से में यानी कि, अ, प्राइवेट पार्ट के ऊपरी भाग आपको Baby boy का वेट महसूस होता है तो यह साइन लड़का होने का माना जाता है। थर्ड है लक्षण है कि, अ, गर्भवती महिला के पैर और घुटने में, जांघों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है तो यह साइन लड़का होने का होता है। नेक्स्ट लक्षण है अगर आपकी नाभि बाहर की तरफ निकली हुई है या ऊपर की तरफ घूमी हुई है तो यह साइन भी Baby boy का माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं, अगर आपको बच्चे का सिर नीचे की तरफ राइट साइड फील होता है तो यह साइन भी लड़का होने का होता है। नेक्स्ट लक्षण है अगर आपके सेवन मंथ में या फिर सिक्स मंथ में पेट का जो आकार है वो गोल होता है, बिल्कुल फुटबॉल की तरह होता है, तो यह साइन बेबी गर्ल का होता है। और वहीं पेट का आकार अंडे आकार का होता है, नीचे की तरफ झुका हुआ होता है, तो यह जो है साइन लड़का होने का होता है। लक्षण है अगर आपके जो ब्रेस्ट है, यानी कि गर्भवती महिला का जो ब्रेस्ट है, अगर आपके ब्रेस्ट बहुत ज़्यादा काले पड़ गए हैं, यानी कि उनके जो निप्पल हैं वो काले पड़ गए हैं और उनमें मैल सा जम जाता है, तो यह साइन बेबी बॉय का होता है। और अगर उनमें छोटे-छोटे दाने भी हो जाते हैं, जो निप्पल का एरिया होता है वो ब्लैक है, मैल जमा हुआ है और उसमें छोटे-छोटे दाने भी हो जाते हैं, तो यह पक्का लक्षण माना जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु लड़का होगा। नेक्स्ट लक्षण है अगर दाईं तरफ का ब्रेस्ट ज़्यादा बड़ा हुआ हो नज़र आता है और उसमें कुछ दर्द सा, यानी कि थोड़ा सा भी दर्द फील होता है टच करने पर, तो यह लक्षण बेबी बॉय का माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं कि जो आमतौर पर क्या होता है, इस पर आपको गैस, एसिडिटी, खट्टी डकारें ऐसी कुछ भी लक्षण दिखाई देते हैं, या फिर आ, कैसी खट्टी चीज़ें जो होती हैं उन चीज़ों से आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, मीन्स वो पसंद नहीं आती हैं, तो आपका जो ये समस्या जो होती है वह सारी बेबी बॉय की होती है। अगर आपकी जीभ पर सफ़ेद सफ़ेद सा दूध दही जैसा फटा फटा बना ही रहता है, यानी कि आपकी जीभ पर सफ़ेद लेयर होती है, तो यह साइन केवल बेबी बॉय में के टाइम पर ही होता है। नेक्स्ट लक्षण है अगर आपकी आवाज़ में थोड़ा सा चेंज आ गया है, आवाज़ थोड़ी भारी सी हो गई है, तो यह लक्षण बताता है कि आपके गर्भ में बेटा है। माना जाता है कि बेबी बॉय के हार्मोन चेंज होने के कारण यह लक्षण गर्भवती महिला में दिखाई देते हैं। नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं तो वह है चेहरा। अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा जो है हेयर की ग्रोथ बढ़ गई है, यानी कि आपके जो रोम है वो ज़्यादा बढ़ गए हैं, तो यह माना जाता है कि गर्भ में पल रहा शिशु लड़का होता है। नेक्स्ट लक्षण है अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा डल सा हो गया है, स्किन ब्लैक हो जाती है, पिंपल आ जाते हैं, तो यह भी शाइन बेबी बॉय का होता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं, आपके बालों में बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो रही है, आपके बाल काफ़ी अच्छे हो गए हैं, पहले की अपेक्षा एकदम काले हो गए हैं, तो यह शाइन बेबी बॉय का होता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं, अगर आपके नाखूनों में हल्का सा पीलापन आ जाता है तो यह शाइन भी लड़का होने का होता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं, अगर आपके बैक में यानी कि पीठ में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है और वह दर्द लेफ्ट साइड से पेट की तरफ घूमकर आता है, तो यह साइन भी बेबी बॉय का होता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं, आपके कूल्हों में दर्द महसूस होता है, यह साइन बेबी बॉय का ही माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं, यह लक्षण सिर्फ बेबी बॉय का ही टाइम पर होता है, यानी कि अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है तो आपके प्राइवेट पार्ट का एरिया बहुत ज़्यादा काला पड़ जाता है, तो यह साइन भी बेबी बॉय का होता है।
नेक्स्ट लक्षण की बात करते हैं, अगर आपके जो है टेस्ट में खट्टी चीज़ें पसंद आती हैं तो यह साइन लड़की का होता है। और इधर ही इसकी अपेक्षा खट्टी चीज़ें जो आपको पसंद नहीं आती हैं बिल्कुल भी, तो यह साइन Baby boy का होता है। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी पॉजिटिव।